इस पार्ट में पिछले दो पार्ट के आगे की स्टोरी को बताया गया है और अब चलते हैं मोवी की एक्स्प्लेनेशन की तरह मोवी के स्टार्ट होते ही चार कॉलिज स्टूडेंट्स दिखाये जाते हैं वेस्ट वर्जिनिया में रिवर राफ्टिंग कर रही होते हैं वो चारों उसी चगह पर कैंपिंग भी कर रहे थे उन फ्रेंड्स भी वहां पर ट्रे नहीं होता जिस पर एलेक्स उसे डूडने जाती है और पीछे से सोफी और ब्रेंट अकेली होते हैं अभी उनकी तरफ एक तीर आता है जो आरपार हो जाता है अभी वो सिच्वेशन को समझे भी नहीं होते कि एक और तीर आता है जो सोफी की आँख ही वहें निकाल देता है और उन्दा स्पोर्ट सोफी मर जाती है उसे देखकर ब्रेंट वहां से भाग जाता है इतनी दिर में एलक्स भी वहां पर आ जाती है तब थ्री फिंगर सोफी की आँख खा रहा होता है उसे देखकर वह फोरण वहीं पर छुप जाती है इतनी दिर में ट्रे भी कुछ लकणिया लेकर वहां पर आ जाता है वो थ्री फिंगर उस पर भी अटैक कर देता है वो किसी तरह अपनी जान बचा कर जंगल की तरफ भागता है लेकिन थ्री फिंगर उससे भी पकड़के मार देता है और ब्रेंट भी इन मुटन्स के ट्रैप में फसकर उनका शिकार बन जाता है और उन फ्रेंड्स में अब सिर्फ एलेक्सी जिन्दा बचती है इसके बाद वेस्ट वर्जिनिया की जेल को दिखाया जाता है जहां पर कुछ कैदियों को लेकर दूसरी जेल में ट्रांसफर करना था और ये जमादारी तीन पुलिस आफिसर्स को दी गई थी वो टोटल कैदि पाँच थी जिन में एक था जैविस जो माफिय और्गनाइजेशन का हैड था और ये सब कुछ उसी के लिए हो रहा था उनका ट्रांसफर दो हफ़ते बाद होना था लेकिन पुलिस को ये पता चलता है कि जैविस के आद में रास्ते में बस को हाइजेक कर सकते हैं और वो जैविस को छुड़वा कर ले जाएंगे और यही वज़ा है कि उन्होंने एमरजंसी ट्रांसफर प्लैन किया और साथ में इपना रूट भी चेंज कर दिया और उनका नया रूट वो खतरनाक वे था यानि पेपर मिल रूट वो सब कैधियों को बस में बिठाकर वहां से चल पड़ते हैं रास्ते में वो एक पुलिस स्टेशन पर स्टॉप करते हैं और वहां पर उन्हें शेरिफ कार और डैप्यूटी लेन मिलते हैं और वहें हमें थ्री डोस भी दिखाया जाता है जो थ्री फिंगर का नेफियू है उड़की वो ही है जो पिछले पार्ट में लासिंग में एक चोटा बच्चा होता है जिसे थ्री फिंगर फीड कर रहा होता है और अभी भी वो इतना बड़ा नहीं हुआ हुता लेकिन फिर भी वो ट्रैप सेटप कर रहा होता है लेकिन वो खुद ही ट्रैप में भस जाता है तब थ्री फिंगर आकर उसकी हelp करता है और फिर वो दोनों मिल कर उस सेटप को बिलकुल सेट करके वहां से चले जाते हैं दुसरी तरफ वो सब पुरी स्टेशन में कुछ देर रेस्ट करने के बाद अपने जर्णी पर चल पड़ते हैं। पेपर मिल रोड पर चड़ते ही ट्रक उनका पीछा करने लग जाता है। और वो थ्री फिंगर होता है। वो ट्रक के टायर में रेजर वायर फसाकर उसे पंक्चर कर देता है। जिससे वो बस पंड्रोल से बाहर हो जाती है और रोड से नीचे गिफ जाती है। थ्री फिंगर ट्रक से उतरकर उने देखने जाता है। लेकिन उस वक्त और उन पर हमला नहीं करता। पुलिस ओफिसर ने सब कैदियों को बाहर निकालता है और इसी दुरान मौके का फायदा उठाकर जैविस उसे गन चीन लेता है। को कहता है कि वो सब की हकड़ियों को खोल दे। जिस पर नेट उसे जवाब देता है कि चावी तो बस के अंदर ही रह गई है। और बस को पूरी तरह आग लग चुकी थी और वो किसी में टाइम ब्लास्ट हो सकती थी। एक पुलिस ओफिसर वाल्टर भी बस के अंदर ही होता है। और जब नेट चावी लेने बस में जाता है तो वो बिल्कुल ठीक वकपर वाल्टर को वहां से निकाल लीता है। नेट जो चावी लेकर आया था वो बेकार हो चुकी थी। लेकिन फिर भी जैवीज उसे नहीं मारता। कि उसे पता हुता है कि सिरफ नेट ही है जो उन्हें इस जंगल से निकाल सकता है। मोग आगे बढ़ते। और जाड़ियों में से एक लड़की बाहर निकलती हैं, जो नेट पर ऐटक कर देती है. और वो लड़की ऐलेक्स थी, वो उन्हें बताती है कि यहाँ पर एक म्यूटन रहता है, जो लोगों को मारने के बाद उन्हें खा लेता है, लेकिन कोई भी उसकी बात पर ये क्लिन नहीं कर रहा था, हलांके वो राफ्टिंग के बारे में भी बता चुकी थी, जिस पर जैव इस नेट को उसके कैप चेक करने के लिए भीजता है, और वहाँ पर उसे उसकी चावी और एक बंदूक मिल जाती है, और वो गन वो वाल्टर को दे देता है, और जब वो वेन को चेक करते हैं, तो वो देखते हैं कि वो पैसों से भरी हुई है, इतने पैसे देखकर वो सब हीरान हो जाते हैं, और जेवेज ने दोडो बैका कर वाहाँ से जनी को कहता है, और सब लोग दोब बैक उठा लेते हैं, लेकिन वेल्टर जखमी था और वह बैक उठा नहीं सकता था, जिसपर जेवेज उसे जबर्धस्ती बैक उछाने के लिए कि ज затा, और मौका देखकर VALTER JAVIES को Shoot करने लगता है लेकिन बदकिस्मिती से उसमें GOLIA नहीं होती लेकिन इस बात के लिए JAVIES उसे माफी नहीं देता वो सीधा उसके सर में GOLI मार देता इस पर NAID कुछ भी नहीं कर सकता था यो मजबूर था फिर JAVIES सब को आगे डोस ने सैट अप किया था और वहीं ही चुपकर बैटा हुआ था तभी वही निकल कर बाहिर आ जाता है और उन पर अटैक कर देता है लेकिन जैविज उसे गूली मार कर नीचे गिरा देता है एलेक्स उन्हें बताती है कि यह वो म्योटेंट नहीं है इस पर जैविज को एक आइडिया आता है और वो थ्री फिंगर के लिए को एक लूट छोड़कर आगे बढ़ता है और जब थ्री फिंगर वहाँ पर पहुंचता है तो उसे थ्री डोस का सर एक लकड़ी पर रखा हुआ मिलता है जिसे देखकर वो पागल हो जाता है यानि अप पहने से भी जादा वो अपने होश खोब बैठा था आगे बढ़ते हुए उन्हें कोई चीज लटकी हुई नजर आती है जिसे जैवीज पकड़ लेता है जिस पर विली फॉरन समझ जाता है कि ये उनके लिए बचाया गया एक ट्रैप है और वो जैवीज को आगे नकीलता है और उसे बचा ल जाते हैं दूसरे तरफ पुलिस टेशन में डिब्यूटी लेन को दो दिन पहले मिसिंग हुए चार स्टूड़न्स की लेड मिल जाती है और शेरिफ के पास नेट की अभी कॉई कॉल भी नहीं आई थी जिससे वो काफी फिकर मंद होता है वो सोचता है कि शैद उनकी बस को हाईजेक कर लिया है और वह उन लोगों को ढूनने जाता है और लेन उन कॉलिज स्टूड़न्स को ढूनने जाते हैं दूसरी तरफ वह सब एक पुराने केवन में पहुंच जाते हैं जहां पर कुछ टूल्स उने मिलते हैं और वह उसकी मदद से अपने जंजीरों को कार द पीट से लाता है त्री फिंगर उसे रेजर वायर में फशाक कर टुरक को वह से ले जाता है और ड्रग को सड़क पर ले जाकर पूरी स्पीड से क्राफ फोर्ट को सरक पर घसीडता है और वह इतनी शिदत से अब कि जब तक कि वह मर ना जाए पीछे से मौका देकर फ्लाट यहें करने के बाद वो अपने डॉब को लेकर नेट को ढूंडने जंगल में चला जाता है ब्रैंड़न जैlor को कहता है कि उन्हें पैसों को यही छोड़कर नेट को ढूंडना चाहिए जैर्ट उसकी बात प्मान लेता है को पैसे किने आफर किसी से कॉंड Müद्स अीज का सकते हैं ते स०्रक्राइब लिए इह वो सब आउं पर पूंचते हैं निज उन बाइयों ने जैविस नेट को शूट करनी लगता है लेकिन बिल्कुल सही टाइम पर शेरिफ का डॉग उसे पकड़ लेता है शेरिफ खुद भी ठीक वक्त पर वहां पर पहुँच जाता है और उन्हें वहां से ले जाता है लेकिन तब भी थ्री फिंगर द्रक्त पर बैटा हुआ एक बा साफ पर जाता है लेकिन फ्रड्ड सारा किश लेकर वहां से भाग रहोता है और तभी जैविस को कि अवाज आ जाता है लेकिन इससे पहले चैवीज उसे पकड़ लेता है और अभी उसे शूट करने ही वाला प्रेइंड उसे मार कर भी होश कर देता है और वह दोनों उसे वही पर छोड़कर अपने अपने रास्ते पर चल पढ़ता है और वहीं पर हमें जाबेंटी लेंगी बादी वी मिलती है क्योंकि इससे पहले उसे भी पकड़ कर मार चुका था ब्रैंडन वहां से भाग रहा होता है और इतने ही दीर में जैवेज वहां पर आकर उसे मार कर बेहोश कर देता है वह आगे बढ़ने लगता है तब त्री फिंगर वहां पर पहुंच जाता है और उन दोनों की बहुत बड़ी लड़ाई होती है जैविज स्री फिंगर को इतना मारता है कि उसकी शकल ही बिगार दीता है और उसका फेज इतना बुरा बन जाता है कि वह पहचान में नहीं आता पहने से भी जादा लेकिन फिंगर वहां आकर उन पर हमला कर देता है त्री फिंगर नेट को मारने ही वाला होता है कि तभी एलेक्स वही लकडी जिस पर त्री डोस का सर रखा था वह त्री फिंगर को पीछे से मारती है उसके इंदर घुसा कर उसे मार देती है और वह दोनों उसका ट्रॉक लेकर वह दिर में ब्रेंडन भी वहां पर पहुंच जाता है और उन दोनों को ट्रक से बाहर निकाल लेता है लेकिन थ्री फिंगर इतनी असानी से तो उनकी जान बख्षने वाला नहीं था और फिर से नेट को पकड़ लेता है लेकिन इस मरतबा नेट उसी का टूल पकड़ की उसमें गुसा देता है और उसे स्ट्रॉंग करने के लिए वो उसे ट्रक पर भी दे मारता है और फोरन ट्रक ब्लास्ट हो जाता है और उसके साथ ही स्री फिंगर भी जल जाता है नेट ब्रेंडन को अजाद कर देता है और उसे वहां से जानी देता है कुछ दिर बाद उनकी पूर लेता है लेकिन तभी एक और म्यूटेंट बहां पहुंच जाता है और उसे भी मार देता है और किसी को भी नहीं पता चल सका कि वो म्यूटेंट कौन है और आज तक यह सवाल बन कर ही रहा और इसके साथ ही मूवी एंड हो जाती है